हाँ, जैसे जैसे दिन नज़दीक आ रहे हैं टेंशन बढ़ रही है। <laughs> कुछ लोग फ़ोन भी मांग रहे हैं, मैं फ़ोन भी देता हूँ। ये क्वेश्चन है मेन, सर मैंने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाले में कॉलम में बी कॉम एम कॉम ਦੇ ਸਬਜੈਕਟ 'ਚ ਸਾਰੇ ਸਬਜੈਕਟ ਦੇ ਨੇਮ ਨਹੀਂ ਲਿਖੇ ਜੀ, ਓਨਲੀ ਕਮਰਸ ਲਿਖਿਆ, so I need to full form. Sir ये देखिए, एक बात समझिए, ये फॉर्म है ना, आ, ये भी आपने नहीं बताया कि आपने फ़ीस पे कर दी है, सबमिट हो चुका है। अगर सबमिट हो चुका है तो आ, हर हालत में फ़ीस दोबारा ही लगनी है। अगर आप फिल करोगे तो फिल करोगे तो अगर आप इनिशियल दोबारा फिल करना है तो इनिशियल जो है यहाँ पर आप जब मोबाइल नंबर अपना, ये जो लोग मोबाइल नंबर मांग रहे थे उनके लिए मोबाइल नंबर और अपनी ईमेल आईडी फिल करते हो, उसके बाद वो कहेंगे कि आप अपना you are already registered. अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो वो आप रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ फिल कर दीजिए और पासवर्ड फिल कीजिए और आपका फॉर्म फिर ओपन हो जाएगा, लेकिन आपको फ़ीस दोबारा देनी पड़ेगी। एक वे ये है दोबारा फॉर्म फिल करने का। दूसरा है कि आप नया फ़ोन नंबर और नई आईडी लेके दोबारा से रजिस्टर्ड हो, जो दोनों तरह हो जाता है, ठीक है। जिन्होंने फ़ोन ऐसे किए हैं उसी रजिस्ट्रेशन नंबर से दोबारा फिल कर दिया है तो उनके फ़ोन नंबर भी है, वो भी अगर चाहोगे तो दे दूंगा, ठीक। आपके आपकी प्रॉब्लम बड़ी नहीं है, जैसे आपने बताया कि कमर्स आपने यहाँ फिल कर दिया, मेरे ख्याल में यही कह रहे हो कि कमर्स फिल कर दिया है, तो आप एलिजिबल हो, मेरे ख्याल में कोई प्रॉब्लम नहीं है ज़्यादा। अगर आपको टेंशन है, ये आप कंपैरिजन कीजिए कि मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ कमर्स आपने फिल कर दिया है क्योंकि आपके पास डॉक्यूमेंट, आप एलिजिबल हो, आप लाइन में लगे हुए हो। हाँ, अगर सब्जेक्ट के उनके सेमेस्टर वन के वे सेकंड थर्ड फोर्थ के बेस पर कोई वेटेज मिलनी हो, कोई डिस्क्रिमिनेशन होना हो, तो ये ज़रूरी है। तो that is why this is not important from my point of view, लेकिन मैं किसी अथॉरिटी से कल बात करके फिर बता दूंगा आपको। मेरे ख्याल में अगर टेंशन ज़्यादा है तो फिल कर लीजिए, अगर टेंशन ज़्यादा है, नहीं तो कल तक वेट कर लीजिए। कल दोपहर बा बारह बजे के बाद, एक बजे के बाद मुझे रिंग कर लीजिए, फिर मैं बता दूंगा कि अथॉरिटी जहाँ कंसल्ट जिन्हों से करता हूँ वो क्या कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, आ, सर मेरा टू टाइम नेट क्लियर है तो क्या मैं दोनों रिजल्ट डिफरेंट? नहीं, ज़रूरत नहीं है, नेट एक बार है तो काफ़ी है, साल्वेशन एक बार मिल गई है बहुत है, तो दूसरी आप फिल कर सकते हो, ऑप्शन दोबारा आ जाती है, आप दोबारा क्लिक करो।
यहाँ पर। तो लेकिन ज़रूरत नहीं है बात करने की, फ़ायदा नहीं है, आप एक बार फिल करो बस। आ, सर मैं प्राइवेट कॉलेज में परमानेंट हूँ, प्राइवेट कॉलेज में परमानेंट हूँ, मेरे पास अप्रूवल भी है, मैंने फॉर्म फिल कर करते हुए टाइम एक्सपीरियंस लिख दिया है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी या मुझे दोबारा फॉर्म फिल करना पड़ेगा? ये देख लीजिए, ये आपका फॉर्म है। आ, ये मुझे ये बताइए, आपको ये देखना है जिनका भी ये प्रॉब्लम है, सॉरी इधर कर लूँ थोड़ा सा कैटेगरी को, हाँ, कि इस कॉलम में whether you are working as part time guest faculty contractual teacher in government colleges, यहाँ आपने यस लिखा है या नो लिखा है। अगर आपने यस लिखा है तो आपका एक्सपीरियंस काउंट होगा, आपका फिर आपकी प्रॉब्लम है, क्योंकि आप ये देखने वाला है। ये इसको थोड़ा कलर करके बताता हूँ, ये रहा, ठीक। ये गवर्नमेंट जो है ना, गवर्नमेंट शब्द ये इंपॉर्टेंट है। ये अगर गवर्नमेंट में हो लेकिन सब कुछ बाकी है, लेकिन गवर्नमेंट नहीं है तो आपका नो ही आना है, आपका नो ही आएगा। तो अगर ये फिल करते हो, अगर आपने उसके बाद ये नो फिल किया है कि मैं गवर्नमेंट में नहीं हूँ, और उसके बाद आपकी एंट्री यहाँ आपने लिख लिया मैंने पाँच साल का मेरा एक्सपीरियंस है, enter the number of completed academic year in government college, यहाँ भी गवर्नमेंट लिखा हुआ है, ठीक। तो ये गवर्नमेंट शब्द इसके ये जब लिखा हुआ है, यहाँ आपने ये लिख दिया है, अगर यस कर दिया है, ये दोनों बातें अगर हो गई हैं तो आपको गवर्नमेंट की कैटेगरी जो लिस्ट बनेगी उसमें रख दिया जाएगा, जो आपके लिए बाद में प्रॉब्लम होगी, ये प्रॉब्लम फिर हो सकती है, ठीक। आ, तो अगर आपने नो लिखा है फिर आप सेफ हो, फिर भी फिर आप सेफ हो, आपने बताया है कि मैं नहीं कर रहा, गवर्नमेंट में नहीं कर रहा हूँ, फिर आप सेफ हो। अगर ये यस लिख दिया है तो आपको फॉर्म दोबारा फिल कर लेना चाहिए। नेक्स्ट है, वापस चलेंगे। Sir I am from Haryana category, whether you should fill only general और जनरल फीमेल। देखिए दो प्रॉब्लम आ रही हैं, देख एक तो बाहर के जो लोग हैं, पंजाब से बाहर के हैं, जो एक्सपीरियंस्ड जो पर्सन है जिनसे मैं पूछता हूँ वो कहते हैं कि रिजर्वेशन पॉलिसी जब बनती है हर स्टेट की, उस स्टेट के कैंडिडेट के लिए बनती है, ठीक। तो मेरे ख्याल में अगर आपने फिल करना है आप फिल ये कर सकते हो, फिल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आस मत रखिए कि आपको रिजर्वेशन मिलेगी, ठीक है। एक बड़े अच्छे शख्स थे, मुझे नाम नहीं याद, उन्होंने एक क्लैरिफिकेशन के लिए कहा है कि सर फीमेल बाहर से अप्लाई कर सकती है, ये इंटरप्रिटेशन इसकी हो सकती है। तो फिर मैं ऐसा कर सकता हूँ, एडवोकेट साहब से वो बात कर लूँगा जब तक लेकिन टाइम ना हो जाए आपका। आप अगर उनकी बात सच्ची निकली, मेरी गलत निकली, फिर भी प्रॉब्लम है। इसलिए आप जनरल फीमेल को प्रेफर कीजिए, आप अपनी रिजर्व कैटेगरी फिल होती है तो कर दीजिए, ठीक। अगर जनरल की है बाद में क्लेम नहीं कर सकोगे, लेकिन जनरल फीमेल से आप जनरल में आ जाओगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आ, सर मैं पंजाब से एससी कैटेगरी से हूँ बट मैरिज हरियाणा विच हो गई। आ, सर दसना मैं फॉर्म फिल एससी विच करा या जनरल विच? आ, ये तो प्रॉब्लम नहीं है, आप एससी में ही करोगे, आपकी एससी है और फीमेल भी है, जैसे अभी मैंने कहा है। एससी का हो सकता है कि वो पंजाब वालों को ही मिले। हाँ, आपका एक सजेशन अच्छा है, वो नोट कर लीजिए। ये कि आप एक मिनट, ये पेन चला लूँ मैं अपना, ओ चल जा यार, ये ठीक है। देखिए, अगर आपको हरियाणा में गए हुए पाँच साल हो गए हैं, ठीक, तो आप और जब पाँच से प्लस हो गए हैं, आप हरियाणा का ही डोमिसाइल रेजिडेंस बनाएंगे, ये बनेगा। अगर आपके चार साल और ग्यारह महीने मतलब और <laughs> उनतीस तीस दिन हुए हैं, ठीक है, मतलब पाँच साल से कम है, तो अभी आप बर्थ के हिसाब से, ये मैंने उसमें बताया है वैलिडिटी ऑफ जो डॉक्यूमेंट है, बर्थ के हिसाब से आप फिर पंजाब के हुए, तो फिर आपको बेनिफिट पंजाब में ज़्यादा मिलना है, ये बात पक्की है, ये जो अभी तक डाटा है, ठीक है। तो अगर आप पाँच साल से कम हो, आपका बर्थ वाला जो डोमिसाइल है वो चलेगा, अगर पाँच साल से अधिक हो फिर आप उधर के ही हो, ठीक। आ, बाकी आप यहाँ से कंक्लूजन निकाल लें कि आपको अगर बेनिफिट लेना है तो आप पंजाब की साइड में ये कोशिश, ये देखिए कि आप पाँच साल से कम कैसे शो करते हैं, जहाँ है पाँच साल के नहीं। नेक्स्ट है रेजिडेंस प्रूफ भी बन गया है, अच्छा आपने बताया है, बन गया है, ठीक है, बन गया है, इसका मतलब है आपने पाँच साल वहाँ लिखवा दिए हैं। नेट का मंथ कौन सा लिखना है, जब नेट कंडक्ट किया जाता है, जैसे दिसंबर 2018 का टेस्ट था, बेशक वो दो महीने लेट हुआ है ना, तो दूसरा सर्टिफिकेट के ऊपर अगर डेट है तो वो वाली मेंशन कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके पास सर्टिफिकेट चाहिए और कोई प्रॉब्लम नहीं है। हेलो सर, सर मैंने हरियाणा में से हूँ और मैंने पंजाबी का एग्ज़ाम 2020 में दिया और अब मैट्रिकुलेशन में सब्जेक्ट डिटेल फिल करते हुए Hindi, English, math, science, music और इलेक्टिव पंजाबी सब्जेक्ट। नहीं, आपका इलेक्टिव, आप डर मत जाना ये देख के। देखिए एक मिनट, आ, ये जो है ना, आप यहाँ आपने लिखना है एडिशनल, ऐसे एडिशनल पूरा लिख सकते हैं, एडिशनल पूरा लिख के पंजाबी, ओके, अगर कब किया है वो ईयर डाल सकते हैं, अगर ऐसे ईयर ऐसे कॉमा डाल के होता है, जैसे भी वहाँ पड़ता है 2020, ये राइट इन्फॉर्मेशन है। अगर ऐसे भी लिखा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोबारा आ, कोई प्रॉब्लम फिर भी नहीं है। पर अगर आप अभी तक सबमिट नहीं करवाया आपने तो उसको एडिशनल पंजाबी 2020 ये इन्फॉर्मेशन दे दीजिए एक ही कॉलम में। दूसरी ऑप्शन होती है कि आप नया भी फिल कर सकते हो मैट्रिकुलेशन दोबारा, उसमें एडिशनल करके सारा फिल कर सकते हो, लेकिन दोनों में से कोई ऑप्शन ठीक है, लेकिन वर्ड अपने ठीक कर लीजिए। इलेक्टिव पंजाबी सब्जेक्ट और नहीं आएगा एडिशनल पंजाबी एंड वो आएगा जो ईयर है जिसमें आपने पास किया है। सर मेरा ओबीसी सर्टिफिकेट का, ओबीसी कैटेगरी का सर्टिफिकेट हस्बैंड के नेम पर है, पर बना है, उसमें फादर नेम भी है, क्या वो चल सकता है? देखिए मैम, अगर डिफरेंस है तो आपको कुछ नहीं करना, एक एफिडेविट देना है, जो जो भी आपके डॉक्यूमेंट है वो वकील के जो कचहरी में कोर्ट में जो है बैठे जो एफिडेविट बनाते हैं, शायद वो बाहर बैठे वही बना देते हैं तहसील वगैरह में, तो वो, वो आप उनको डॉक्यूमेंट ये बताइए कि ये वाला नाम यहाँ है, फादर का नेम ये है, सर नेम ये है, उन्होंने एफिडेविट में लिख देना है कि ये पर्सन सेम ही है। वो एफिडेविट आपको वेरिफिकेशन के टाइम तक चाहिए, हर हालत में चाहिए, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर फीस स्लिप वगैरह निकल के ए, निकाल के रखनी है बैंक में से कोई, प्लीज़ कंफर्म this, ये पता नहीं चला मुझे। सर फीस स्लिप वगैरह भी निकाल, नहीं, आपने बस जो फीस पे की है ना उसका आपके ट्रांजैक्शन का आपके पास होगा, प्रूफ होगा, ठीक है। आ, बाकी जो आपने कैप्चर कर लेनी है फ़ोटो वगैरह, इमेज उसकी जो सॉफ्ट कॉपी है, है उसके अलावा कोई आपको ई वो एसएमएस नहीं आएगा, ठीक। नेक्स्ट है, सॉरी, जब आप फीस पे करोगे तो उसके प्रिंट आउट रख लेना बस इसमें से। अच्छा ये जवाब दिया है किसी ने शायद उनके लिए, अच्छा ठीक है, ये बता दिया इन्होंने भी। <laughs> उनके कैप्चर करके रखो, फोटो लेके रख लो। सर मैं हरियाणा की कैटेगरी हूँ, बीसी कैटेगरी, और ये मुझे कंफर्म है कि मैं जनरल कैटेगरी में आऊँगी, बस ये बता दीजिए कि फॉर्म जनरल कैटेगरी में भरूँ या बीसी कैटेगरी में। आप रिजर्व में ही फिल कीजिए, इसका कोई नुकसान नहीं है आपका, आ, क्योंकि यहाँ कोई भी क्लियर इन्फॉर्मेशन नहीं है, यहाँ क्लियर इन्फॉर्मेशन नहीं है, वहाँ आपका बेनिफिट है, तो आप बीसी को प्रेफर की, कीजिए। क्योंकि हाँ फीमेल के बारे में तो पक्का कहा है कि अदर स्टेट्स के एलिजिबल हैं, लेकिन मेरा मैंने भी कंफर्म नहीं पूरी तरह से कर चुका किया हुआ अभी तक। तो बीसी के बारे में, एससी के बारे में ये कह रहे हैं कि सिर्फ पंजाब वालों को ही होगा, ठीक है। ये दिल में मत रखिए कि इसका बेनिफिट मिलेगा, आप बीसी फिल कर सकते हैं, ठीक है। अगर टेंशन ज़्यादा है फिर जनरल फिल कर दीजिए, <laughs> अगर तैयारी ज़्यादा है फिर भी जनरल फिल कर दीजिए, ठीक है। आपको बेनिफिट रूल मुताबिक ही मिलना है। आपने फॉर्म में लिख दिया है बीसी, आपके पास बीसी का प्रूफ है, तो फिर डरने की बात नहीं है, फिर कोई घबराने की बात नहीं है कि आप हरियाणा से हो और आपने बीसी ही हो, सर्टिफिकेट भी है, आपने लिख दिया है, आपने कोई इलीगल काम नहीं किया, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं दी, आपकी रिजेक्शन नहीं हो गई, so don't worry. Sir should I fill semester wise aggregate mark और ग्रेजुएशन? हाँ सर एग्रीगेट फिल करने हैं, सेमेस्टर वाइज नहीं फिल करने। uh, ये जो भी हैं सारा फिल करोगे आप एग्रीगेट, एग्रीगेट टोटल तीन साल के करके। सर गेस्ट फैकल्टी वाला लिंक कौन सा है? मुझे ये क्वेश्चन नहीं समझाया, मैंने इनको बोल भी दिया है। Sir please share your contact, मैंने बताया है इस वीडियो में, देख लिया है, है ना आपने। How to पे फीस, वही है, ऑनलाइन फे, फीस पे करनी है। uh, ये जो कमेंट है ये देख लीजिए, ये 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 सॉरी ये कहाँ गया, ओए होए, ये closing date for submission of online eight है, पाँच बजे तक है, और आपने फीस चौबीस घंटे चलनी है, रात आ, मतलब रात तक फीस हो सकती है ऑनलाइन आठ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक। ऑन the last day, यहाँ था एक आपका क्वेश्चन क्या था कि फीस कैसे पे होनी है, आ ये रहा, ये रहा आपका आंसर, ये न्यू अपडेट किया है, ये सुन लीजिए जी, ये रहा यहाँ। On last day the submission of application form fee if status is previous online transaction is pending, जिनको टेंशन हो जाएगी, and amount gets deducted from the application bank account, आपके बैंक में से पैसे निकल गए हैं, और क्रेडिट और डेबिट कार्ड, ये है जी, क्रेडिट और डेबिट कार्ड से आप आ, कर सकते हो ऑनलाइन फीस, ये आपका उत्तर आ गया। The applicant are advise to retry the transaction after 15 minute, ठीक है। Amount deducted for the failed transaction will be reversed automatically by the HDFC bank within टेन डेज़ फीस की पड़ी है, हमें हमारे, हमारा लाइन से मत हमें बाहर निकाल देना। ये न्यू इंस्ट्रक्शन थी। नेक्स्ट आ गया हमारा क्वेश्चन, इतना लंबा हो गया वीडियो। सर एससी और इसका ये मैं देख के बताता हूँ, ये बाय रोटेशन है मेरे ख्याल में, बाय रोटेशन जो मिलती है ना आपको, एक नोटिस दिया हुआ है इन्होंने, यहाँ निकालूंगा तो फिर टाइम लग जाएगा इनका, एक्स बाद में आपका जवाब दे देता हूँ कि आर ओ और एम बी क्या है। सर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा या O M R? Most probably ये होगा O M R, computer based पर नहीं, ज़्यादा चांस उसके हैं। सर मेरे मार्क्स ग्रेजुएशन में पचास परसेंट है, तो मैं एलिजिबल हूँ कि नहीं? ग्रेजुएशन में अगर आपकी एससी कैटेगरी है।